मौू रेलवे जंक्षन से मुंबई के लिए आज 22 नॉमबर से एक नई ट्रेन की शुरुआत की गई है जहां आज शाम सबातीन बजे भारत के रेल मंत्री द्वारा वर्चुलिस ट्रेन का उधगाटन किया गया वहें सुधगाटन कारिक्रम में नगरविकास एवं उर्जा मंत्री एक शर्मा ने मौवासियों का प्रतिनी धित्व किया आपको बता दें, प्रिदेश के नगर विकास और उर्जा मंत्री श्रिये के शर्मा के ही प्रयासों से और उनके ही अनुरोध पर पुर्वांचल में खास तोर से मौ रेलवे जंक्शन से सीधे मुंबई के लिए ये नई ट्रेन चलाने के इस फैसले को मंजूरी मिली है और आज मौ रेलवे जंक्शन से मुंबई के लिए इस नई सापताहिक ट्रेन का उद घाटन ट्रेल मंत्री एश्वनी वैश्रॉफ द्वारा नई दिल्ली से वर्च्वली प्रतिभाग कर किया गया और ट्रेन को अपरहन सवा तीन बजे नगर विकासे वम उर्जा मंत्री एक इस चेत्र के लोगों को ट्रेन की बेहतरीन सुविधा मिलेगी आप सबने देखा और मैं चाहूंगा कि अब मैं बोलूं उसके पहले आप तदा पीसे कहना कर लीजे पीसे कितने लोग खड़े हैं वो भी देख लीजे कि लोगों में कितना उसा है महू और मुंबई के बीच डायरेक ट्रेन चलने का आप सब को मालूम है कि मानी रेल मंत् हम लोगों ने ये काम कराने में हमको सफलता मिली है मैं महू के निवासियों को और पुर्वांचल के लोगों को बहुत-बहुत बढ़ाई बहुत-बहुत-बहुत-शुप कामना देखा हूँ आपको मालूम है कि ये गारी यहां से चलने के बाद मौमदाबाद होती हुई जाजनगर जिले में भी लुपने वाली है फिर सागंच होते हुए जौनपूर होते हुए जौनपूर जिले में भी इसका लाब मिलने वाला है एक तरह से पूरे पुर्वांचल को इस प्रेन का विशेष लाब मिलने वाला है वैसे पूरे उतरप्रदेश को इसका लाब मि जिल्ली के बाद आपको आपने अच्छा याद किया और कराया कि इसी जगह पे कुछ महीने पहले जिल्ली के लिए नहीं चलाई थी आज मुंबई के लिए चली है और भी जैसे-जैसे-जैसा मानी रेल मन्ती जी ने कहा भी अपने उद्गोधन में कि जो भी आउश्चिक होगा हो किया जाए